हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर नवंबर मंथ में आपकी लव लाइफ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप नवंबर मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी नवंबर मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए taurus, आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या होगा। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है स्नेक। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर नवंबर स्टार्टिंग में एक चीटिंग, एक बिट्रेयल, एक झूठ, एक you know जेलेसी आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए रीज़न सब taurus के लिए डिफर करेगा। इनफैक्ट आपके Partner के लिए भी यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो किसी ना किसी लेवल पे पीछे हो सकता है कि किसी भी तरीके का इशू, मसला रहा हो जिसमें या तो आपने उनसे झूठ बोला या उन्होंने आपसे झूठ बोला या फिर चीटिंग जैसी कोई चीज़ रही। अब देखिए चीटिंग एक बहुत बड़ी, बड़ा और हैवी वर्ड है और चीटिंग का नाम सुन के हम सब लोग डर जाते हैं। सिंपली you know अगर आपने अपने Partner के साथ ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी तो वो भी चीटिंग होती है। आपने उतना टाइम एनर्जी अपने Partner को नहीं दिया तो वो भी कहीं चीटिंग होती है। और बड़ी चीज़ें तो होती ही हैं, तो कहीं छोटे मोटे लेवल पे या फिर बड़े लेवल पे इसी से रिलेटेड इश्यूज, मसले पीछे रहे या फिर नवंबर स्टार्टिंग में रह रहे हैं। और यहाँ पर टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद आपने बहुत एक प्रेशर बर्डन भी महसूस किया और कहीं नवंबर स्टार्टिंग में आप अपने इस बर्डन को, अपने इस प्रेशर को कम करना चाह रहे हैं। फिर से क्लियर कर दूं, या तो आपकी तरफ से कुछ इस तरीके का इशू रहा या फिर आपके Partner की तरफ से रहा जिसको लेकर आप बहुत परेशान हुए पीछे, या फिर नवंबर स्टार्टिंग में भी हो रहे हैं लेकिन आपको लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब थोड़ा सा ना अपने प्रेशर को, अपने बर्डन को ऑफलोड करो, थोड़ा सा रिलैक्स करो। और कहीं मिड नवंबर के लिए यहाँ पे सन का कार्ड कहता है कि क्लैरिटी भी आती हुई दिख रही है, मन ही मन चीज़ों को लेकर क्लियर भी हो रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि इसी की वजह से बहुत आपकी एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज थी जहाँ पे आप अपने गोल मकसद पे फोकस नहीं कर पा रहे थे।
जहाँ पर आप Single माइंडेड होके कोई चीज़ नहीं सोच पा रहे थे, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थे, बहुत ज़्यादा थॉट्स आपके मन में चल रहे थे। और कहीं फिर से कहूँगी मिड नवंबर में आप जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, उनको साइड में रखकर एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं या फिर एक क्लैरिटी आ रही है। लेकिन कहीं एंड नवंबर में आपको ऐसे लग सकता है कि भाई ये चीज़ें ना बार बार रिपीट हो रही हैं, कोई फ़ायदा नहीं है। आप दोनों के बीच में हो सकता है झगड़े हो रहे हैं या आपकी झगड़े वाली एनर्जीज हैं। कभी कभी होता है ना बिना बात के हमें इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन हो रही होती है, जिसकी वजह से Partner के साथ लड़ाई हो जाती है और हमें खुद को भी इस चीज़ की रियलाइजेशन होती है कि भाई हमने ऐसे क्यों कहा, हमने ऐसे क्यों करा, काश ये ना करा होता, या फिर you know समझ में ही नहीं आ रहा होता कि हम ऐसे क्यों कर रहे हैं, लेकिन हम कर रहे होते हैं। तो या तो आपकी तरफ से ऐसे झगड़े वाली एनर्जीज हैं या फिर आपको लग रहा है मन ही मन कि यार बहुत फाइट्स हो रही हैं Partner के साथ। और कहीं देखिए जो भी हो रहा हो, आप मेच्योरिटी के साथ इस चीज़ को नहीं हैंडल करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे फूल रिवर्स का कार्ड है, तो थोड़ा सा you know and November में आपको ऐसे लग सकता है अब भाई जाने दो, जो होगा होगा, देखी जाएगी, अब बियॉन्ड द पॉइंट मैं प्रेशर नहीं ले सकता हूँ या नहीं ले सकती हूँ, अब बियॉन्ड द पॉइंट ना मैं इस पे नहीं वर्क करना चाहती हूँ या चाहता हूँ। तो कहीं you know आप चीज़ों को छोड़ते हुए दिख रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बिना सोचे समझे रिस्क भी ले रहे हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपकी थोड़ी सी फुलिश वाली एनर्जीज है। आप देखिए इस चीज़ को सुन के आप डिफेंसिव नहीं होना, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि आप इतनी मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर आप मैच्योरिटी रखते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को आप ठीक कर पाएंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप आउट ऑफ द वे जाके Partner के ऊपर परस्यू करें या फिर आप उनको ज़्यादा कन्विंस करें, no I am not saying that, but at the same time you know आपने मेच्योरिटी रखनी है, विजडम के साथ चीज़ों को डील करना है, क्योंकि केयरफ्री होना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम इन द प्रोसेस केयरलेस हो जाते हैं तब इश्यूज मसले होने शुरू हो जाते हैं। तो आपकी ना थोड़ी सी केयरलेस वाली, थोड़ी सी जैसे बोलते हैं ना कि भाड़ में गया सब कुछ, वैसी वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड अब देखते हैं taurus की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए जैसे कि मैंने आपको अभी बताया फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड भी कहता है कि कहीं वो भी एक अनफेयर एनर्जीज, कहीं एक इनजस्टिस किसी भी लेवल पे महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए टॉवर का कार्ड कहता है शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी उनको लगता है कि एक बाउंड्री you know आपके और उनके बीच में होनी चाहिए, कहीं Single ही बेहतर है, ये Relationship में तो इश्यूज मसले ही होते हैं और थोड़े से वो कंट्रोलिंग भी हो सकते हैं।
तो कहीं देखिए स्टार्टिंग नवंबर में या फिर कुछ टाइम से आपके Partner, जैसे बोलते हैं ना कि अनइंटेंशनली या फिर इंटेंशनली अपने और आपके बीच में एक दीवार सी क्रिएट कर रहे हैं, एक इमोशनल डिस्टेंस उनको या तो महसूस हो रहा है इस Relationship में या फिर वो खुद से ही क्रिएट कर रहे हैं। और फिर से कहूँगी इन द प्रोसेस कंट्रोलिंग हो रहे हैं और रीज़न सब taurus के Partner के लिए डिफर करेगा। लेकिन यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है उनको ऐसा लग रहा है कि भाई बहुत अनफेयर है, एक इनजस्टिस है। अब देखिए उनकी तरफ से भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा मुझे लग रहा है कि वो आपकी तरफ से महसूस कर रहे हैं। अब मैं ये नहीं कह रही taurus कि आप ऐसा कर रहे हैं, लेकिन कई बारी क्या होता है ना कि हम बड़े सच्चे मन से चीज़ें कर रहे होते हैं, लेकिन सामने वाला कैसे परसीव कर रहा है या फिर सामने वाला किस नज़रिए से हमें देख रहा है वो टोटली डिफरेंट हो सकता है। तो आप हो सकता है कि बहुत ही ज़्यादा you know सही तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, लेकिन आपके Partner इस नज़रिए से आपको नहीं देख पा रहे हैं या नहीं देख रहे हैं। उनका नज़रिया है कि भाई आप अनफेयर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप इतना you know जस्टिफाइड तरीके से चीज़ों को नहीं कर रहे हैं। एंड मिड नवंबर के लिए यहाँ पे work and nine of wands reverse के भी कार्ड्स हैं। एंड वर्क का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, या तो वो अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं आपसे, इस Relationship से, या फिर you know वो मन ही मन इस Relationship पे वर्क करना चाह रहे हैं, इस Relationship पे एफर्ट करना चाह रहे हैं, इस Relationship को ठीक करना चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए उनको ऐसे लग सकता है बस थक गए, यानी कि ना उम्मीद होते हुए दिख रहे हैं, उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं और उनको ऐसे लग रहा है वो बहुत एग्जॉस्ट हो गए हैं, अब उनके अंदर हिम्मत नहीं है, अब उनके अंदर you know energy नहीं है, स्टैमिना नहीं है चीज़ों को ठीक करने के लिए। और फिर से कहूँगी थोड़ा सा गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए dice and nine of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत ही एक इंडिपेंडेंट तरीके से, व्हेन आई से इंडिपेंडेंट मतलब अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स के लिए आपके ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाह रहे हैं और इसी एनर्जी से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं you know इतना अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रख पा रहे हैं, अपनी फीलिंग्स, थॉट्स, इमोशंस पे अगेन कहूँगी बहुत कंट्रोल करके चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन अपनी इमोशंस, फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। बहुत प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन इतने प्रैक्टिकल रियलिस्टिक नहीं हो पा रहे हैं। डीपर लेवल के लिए डाइस का कार्ड कहता है उनको ऐसे लग रहा है कि भाई इस Relationship को अगर ठीक करना है ना तो रिस्क लेना पड़ेगा, चांस लेना पड़ेगा, और कहीं चांस वो नहीं लेना चाह रहे हैं, रिस्क वो नहीं लेना चाह रहे हैं, वो बहुत ही सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं taurus की नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए नवंबर मंथ के लिए अगर हम मन ही मन के लिए यानी कि डीपर लेवल की एनर्जीज देखें, फिश, स्टार्स एंड डॉग के कार्ड्स बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करते हैं। ये कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप दोनों को इस चीज़ का एहसास है कि आप लोगों का एक सोल लेवल पे कनेक्शन है, स्पिरिचुअल कनेक्शन है और आप दोनों ही एक दूसरे को सही मायने में खुशी देते हैं। या फिर या ऐसा भी कह सकती हूँ कि जब आप उनके साथ होते हैं या वो आपके साथ होते हैं तो सही मायने में आप खुश रहते हैं, एक हैप्पीनेस फील करते हैं और बहुत एक पॉजिटिविटी रहती है। और कहीं आप उनके लिए और वो आपके लिए वो एक विश है, वो एक डिज़ायर है जिसको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। एंड जो भी आपकी एनर्जीज़ हों, जो भी आपके Partner की एनर्जीज़ हों, यहाँ पर डॉग का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत लॉयल हैं, आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत बहुत फेथफुल हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए नवंबर मंथ में स्टार्टिंग के लिए देखें तो हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है कि वो ट्रांसपेरेंसी नहीं है, उतना श्योर नहीं हो रहे हैं, या फिर हो सकता है कि आपके एक्शन इनिशिएटिव्स ऐसे हैं, आपके Partner के एक्शन इनिशिएटिव्स ऐसे हैं जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग रहा है कि भाई सामने वाले के मन में पता नहीं फीलिंग है नहीं है, इमोशन है नहीं है, पता नहीं वो प्यार करते हैं नहीं करते। तो इस तरीके की एनर्जी सरफेस लेवल के लिए है, लेकिन डीपर लेवल के लिए एकदम से डिफरेंट है। डीपर लेवल के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए काफ़ी प्यार है। एंड इनफैक्ट प्यार भी मैं नहीं कहूँगी, ये कार्ड्स प्यार की बात नहीं करते हैं, एक ट्रू हैप्पीनेस आप दोनों एक दूसरे के साथ महसूस करते हैं और आप दोनों ही एक दूसरे के लिए वो विश है, वो डिज़ायर है जिसको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। और मिड नवंबर के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि करंट जो भी सिचुएशन है ना, उससे अटेंशन हटा के लॉन्ग टर्म में कैसे चीज़ें ठीक हों, लॉन्ग टर्म में कैसे आप लोग साथ में रहें, लॉन्ग टर्म में कैसे ये Relationship मैनिफेस्ट हो, उस पर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फोकस कर रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए हो सकता है आप दोनों ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, या फिर पार्टीज़ में एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, या you know आप हो सकता है taurus Partner के अलावा और लोगों से ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आपके Partner की ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं कि आपके अलावा किसी और के साथ ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए सरफेस लेवल के लिए ये लग सकता है आपको या फिर आपके Partner को कि भाई इतने कमिटेड या फिर इतने फेथफुल Relationship के लिए नहीं है, ज़्यादा दूसरे लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, दूसरे लोगों को ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं, लेकिन मन ही मन के लिए डॉग का कार्ड कहता है कि ये सच नहीं है। सरफेस लेवल के लिए आप जितना भी फ्लर्ट कर लें किसी और से या फिर आपके Partner जितना भी फ्लर्ट कर लें किसी और से, आप दोनों मन ही मन से एक दूसरे के लिए हैं। तो ये था taurus आप लोगों के लिए नवंबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।